जय जय श्री कृष्णा। दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे कि ऐसा हम क्या करें कि शनि महाराज हम पर प्रसन्न रहे, हमें कोई शारीरिक कष्ट ना हो और व्यापार नौकरी को लेकर दिक्कतें ना आएं। प्राय हमारे जीवन में जब भी कष्ट आते हैं तो हम शनि महाराज को दोष दे देते हैं। आज हम जानेंगे कि क्या शनि वाकई हमें कष्ट देते हैं और अगर हाँ तो उसका निवारण कैसे करें। आइए जानते हैं। शिव पुराण के अनुसार शनि हमारे जीवन काल में 19 वर्ष हमारी राशि में रहते हैं। इसलिए अगर आप 19 शनिवार पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगाते हो तो बहुत बड़ा लाभ होगा और अपनी लंबाई के बराबर सिर से लेकर पैर तक एक मौली का धागा लेकर उसको शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष पर लपेटना चाहिए। एक कांसे के पात्र में सरसों का तेल लेकर उसमें अपनी परछाई देखकर उसको कहीं दूर कच्ची जगह में फेंक दीजिए, इससे भी बहुत लाभ मिलता है। अग्नि पुराण में लिखा है कि शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष को छूना और परिक्रमा लगाने से अद्भुत लाभ मिलता है। शनिवार को एक पीपल का पत्ता लेकर उसको कुछ देर अपनी दोनों हथेलियों में रगड़ने से इम्यूनिटी बढ़ती है और रोगों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ती है। वैसे तो सभी को शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में जल देना चाहिए, पर वो दंपति जिनके संतान नहीं है उनको पीपल के वृक्ष में कच्चा दूध डालकर जल देकर सात परिक्रमा जरूर लगानी चाहिए। इससे वंश की वृद्धि होती है, ऐसा पद्म पुराण में लिखा है। शनिवार को 11 या 21 पीपल के पत्तों की माला बनाकर हनुमान जी को चढ़ानी चाहिए। जब लंका में रावण ने शनि देव को बंदी बनाकर उल्टा टांग दिया था तो हनुमान जी सीता माता की खोज करते हुए लंका पहुंचे तो उन्होंने शनि देव को रावण के पंजे से मुक्त कराया। उस समय शनि देव ने हनुमान जी से ये वादा करा था कि हे वीर बजरंग बली, जो तेरी पूजा करेगा उसको मैं कभी कष्ट नहीं दूंगा। इसलिए हनुमान जी की भक्ति करनी चाहिए। वैसे बिना कारण के शनि देव किसी को कष्ट नहीं देते, लेकिन अगर ये रूठ जाएं तो बहुत दिक्कतें पैदा कर देते हैं। शनि देव भगवान कृष्ण के परम भक्त हैं, इसलिए शनिवार को कृष्ण जी के नामों का या मंत्रों का जाप करने से भी शनि देव बहुत प्रसन्न होते हैं। इस प्रकार आज मैंने आपको बहुत सारे शनि देव को खुश करने के उपाय बताए। अगर इनमें से कुछ उपाय करने की हम आदत बना लें तो शनि हम पर हमेशा खुश रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जय शनि देव महाराज।